So hello you all guys, welcome to Hackz Brain. तो आज का हम जो यूज़ सीखने वाले हैं ये शुड का होगा। इसको हम शुड बोलते हैं, शुड. इसको हम हिंदी में बोलते हैं करना चाहिए या फिर होना चाहिए, ठीक है। इसको सीख लो। ये जो मैं सिखा रहा हूँ शुड, ये मॉडल ऑक्सिलरीज के अंदर में आता है। तो हमें मॉडल ऑक्सिलरीज उस ये नाम पे फोकस नहीं करना है, हमें बस देखना है शुड का यूज़ हम करते कैसे हैं, ठीक है। तो इसका हिंदी मतलब बता दिया, करना चाहिए या फिर होना चाहिए। तो इसका यूज़ आपको बताता हूँ कौन कौन से सेंटेंस में हम, मैं सेंटेंस जो बनाऊंगा वो सेंटेंस के हिसाब से आप सभी को समझ जाएगा बहुत आसानी से शुड हमने क्यों यूज़ किया है और शुड का यूज़ होना क्यों चाहिए। So let's get started with the sentences. Sentence देख लो, समझ जाओगे। अगर मान लो मुझे बोलना है कि तुम्हें ये काम करना चाहिए, है ना, शुड का मीन्स वही होता है ना, करना चाहिए या फिर होना चाहिए। तो मैं किसी को बोलूँगा कि तुम्हें अपना होमवर्क करना चाहिए, तो मैं उसको क्या बोलूँगा, you should do your homework. You should do your homework means तुम्हें अपना होमवर्क करना चाहिए। मीन्स अगर शॉर्ट में आपको बताऊँ ना तो शुड का यूज़ होता है किसी को एडवाइस देने के लिए। हम किसी को एडवाइस देते हैं, हिंदी में हम किसी को सलाह देते हैं, तो सलाह को ही हम इंग्लिश में एडवाइस बोलते हैं, ओके। तो मैंने क्या बोला, तुम्हें अपना होमवर्क करना चाहिए, है ना, मैं सलाह दे रहा हूँ आगे वाले को, बता रहा हूँ, एडवाइस दे रहा हूँ। तो इंग्लिश में क्या बोलूँगा, you should do your homework. अब इसका नेगेटिव कैसा बनेगा, तुम्हें होमवर्क नहीं करना चाहिए। तो सिंपल सी बात है, शुड के आगे नॉट लगा देंगे हम, you should not do your homework, okay. Negative देख लो, बना दिया हूँ मैं नेगेटिव भी। तो मैंने दोनों सेंटेंस आप सभी को बता दिया, positive sentence you should do your homework और इसका नेगेटिव होगा you should not do your homework. Means तुम्हें होमवर्क करना चाहिए या फिर तुम्हें होमवर्क नहीं करना चाहिए, दोनों सेंटेंस बना दिया हूँ। चलो अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं हम। अभी मान लो गर्मी चल रही है, समर का डेज चल रहा है, तो हम किसी को एडवाइस देते हैं you should drink cold drink, means तुम्हें कोल्ड ड्रिंक पीना चाहिए, है ना, you should drink cold drink, है। तो आप एडवाइस अगर दोगे किसी को you should drink cold drink, आप बोल सकते हो तुम्हें कोल्ड ड्रिंक्स पीना चाहिए। अगर मैं उसको, मुझे अगर उसको बोलना है कि कोल्ड ड्रिंक सेहत के लिए अच्छा नहीं है, कोल्ड ड्रिंक मत पियो, तो मैं क्या बोलूँगा उसको हिंदी में, तुम्हें कोल्ड ड्रिंक नहीं पीना चाहिए, है ना। ये एक एडवाइस है जो मैं उसको दे रहा हूँ। तो आप इसको नेगेटिव सेंटेंस के तरफ से भी बोल सकते हो कि you should not drink cold drink, okay. And I hope कि आप सभी को ये सेंटेंस समझ रहे होंगे बहुत आसानी तरीके से। मैं हिंदी में भी बोल रहा हूँ ताकि आप सभी नोटबुक में लिख के प्रैक्टिस कर ले। अगर समझ में आ रहा होगा तो कमेंट में बता दो, यस समझ में आ रहा है। नहीं समझ में आ रहा हो तो कमेंट में बता सकते हो समझ में नहीं आ रहा है। चलिए अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं आप सभी की आसानी के लिए कि और सेंटेंस कैसे बनते हैं। सो लेट्स, तो ये हमारा अगला सेंटेंस है। मान लो आप कोई काम करने गए, आपका दोस्त उतने में ही बोल देता है, मतलब आपके बात में दखल अंदाजी करता है, है ना, आपको रोकता है कुछ काम करने से, तो आप उसको बोल सकते हो अपने काम से मतलब रखो, तुम्हें अपने काम से मतलब रखना चाहिए। अगर आपको ऐसा बोलना है तो आप इंग्लिश में इसको बोल सकते हो you should mind your own business, means तुम्हें अपने काम से काम रखना चाहिए।
Okay, clear to the point, direct उसको समझा दो करके तुम्हें अपने काम से काम रखना चाहिए। You should mind your own business. अगर आपको नेगेटिव बनाना है, should के आगे नॉट लगा दो। You should not mind your own business, तुम्हें अपने काम से काम नहीं रखना चाहिए, है ना, इसका नेगेटिव है। तो हम हमेशा पॉजिटिव में यूज़ करते हैं, किसी को एडवाइस देते हैं तो नॉट के सेंटेंस हम ज़्यादा बोलते नहीं हैं, फिर भी मैं आपको बना के दे देता हूँ। तो आप सबसे ज़्यादा सेंटेंस पॉजिटिव के ही बोलते हो, जैसे कि you should, you should not mind your own business, you should not do this, you should not do that, है ना। कोई भी हमें एडवाइस देते हैं पॉजिटिव में देते हैं, तो सेंटेंस देख लो, नेगेटिव के नॉट लगाना है, बाकी कुछ नहीं करना है। और दो तीन सेंटेंस बता देता हूँ ताकि आप सभी को ईजिली समझ में आ जाए। देखो ये भी एक सेंटेंस है, हमें गरीब लोगों की मदद करनी चाहिए। मीन्स क्या बोलेंगे हम, you should help poor people, तुम्हें गरीबों की मदद करनी चाहिए, है ना। गरीब मीन्स क्या, जिसके पास कुछ भी नहीं है, पहनने के लिए कपड़े नहीं है, पहनने के लिए चप्पल नहीं है, पैर, पैर में पहनने के लिए चप्पल नहीं है, या फिर जो भी चीज़ें उनको, जो कॉमन जो चीज़ें होती है ना, जो हमारे पास है, कुछ लोगों के पास नहीं होती है। जो हम रेलवे स्टेशन पे देखते हैं कुछ लोगों को जो पुअर पर्सन होते हैं, तो एडवाइस क्या दे सकते हैं अपने दोस्त को, मान लो तुम्हारा दोस्त के पास एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, एक्स्ट्रा कपड़े हैं, तो आप बोल सकते हो you should help poor people, है ना। कपड़े दे के या फिर जूते दे के जो भी चीज़ आप दे सकते हो, तो आप उसको एडवाइस दे सकते हो, you should help poor people means तुम्हें गरीब लोगों की मदद करनी चाहिए। अगर वो बंदा बहुत एरोगेंट है, एरोगेंट मीन्स बहुत घमंडी है, तो सिंपल सी बात है आप उसको यही बोलोगे you should not help poor people, है ना। शुड के आगे नॉट लगा दोगे। तो जैसा मैंने आप सभी को बताया, नॉट के सेंटेंस हम नहीं यूज़ करते हैं, ज़्यादातर यूज़ करते ही नहीं है ना, क्योंकि आप एडवाइस किसी को नॉट में नहीं दोगे ना, गलत ना में नहीं दोगे ना। एडवाइस देना मीन्स क्या होता है, उसको बताना, तो पॉजिटिव सेंटेंस होते हैं एडवाइस के। तो नॉट शुड के आगे नॉट लगा दो तो तुम्हें गरीब की मदद नहीं करनी चाहिए, you should not help poor people बना सकते हो आप, बनाने के लिए मैंने बता दिया, कभी करना मत ऐसा, you should help poor people बस। अगर आप सभी मेरा वीडियो देख रहे हो, अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया, चैनल पे जो वीडियोस मैं अपलोड कर रहा हूँ वो वीडियो अगर आपको पसंद आ रहे हैं, तो मैं आपको क्या बोलूँगा, तुम्हें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए। तो इंग्लिश में इसको क्या बोलूँगा मैं, you should subscribe my channel, you should subscribe my channel, है ना। अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आ रहे हैं तो आपको चैनल को सब्सक्राइब नहीं करना चाहिए। तो इसको नेगेटिव कैसे बनाएंगे, you should not subscribe my channel, negative ही बना दिया। तो जैसा आपको बताया पॉजिटिव ही बनाओ, एडवाइस पॉजिटिव में ही देते हैं। तो आई होप कि मैं इतना आशा करता हूँ कि आप सभी को शुड का यूज़ समझ में आ गया होगा। इससे आसान नहीं हो सकता, सबसे आसान तरीके से मैंने बताया, शुड का पूरा यूज़ आप सभी को समझ गया है। सो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो आपके फ्रेंड्स, फैमिली, जहाँ जहाँ आपके दोस्त है यार, सभी को शेयर करो और बताओ कि English is very easy language.